हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के channel the way of growth में। दोस्तों आज मैं आपको बैंक निफ्टी की वीकली option selling strategy के बारे में बताने वाला हूं और ये स्ट्रेटजी बहुत ही सिंपल है। अगर आप बिगिनर्स भी हो तो भी आप इसको डिप्लॉय कर सकते हो और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपका मार्जिन जो है बहुत ही कम लगने वाला है और ये मार्जिन कम लगने के साथ साथ में आपकी ये स्ट्रेटजी जो भी होगी ये आपकी इतनी ज़्यादा हेज होगी कि अगर कल को मार्केट गैप अप या गैप डाउन भी ओपन हो जाए तो भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, उसमें आपको मतलब प्रॉफिट ही होने वाला है और अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। जितना ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन होगी तो आपको उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही ज़्यादा सेफेस्ट स्ट्रेटजी है। इसमें कैसे हम इसमें इसके रूल्स क्या हैं, इसकी बैक टेस्टिंग क्या है, सब कुछ मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको अपना अकाउंट दिखा देता हूँ कि भाई आज जो मैंने ट्रेड की थी उसका क्या रिजल्ट रहा है, क्योंकि लर्निंग बहुत जरूरी है। जब आप इंट्राडे या लाइव ट्रेड में काम करते हो तो आपकी लर्निंग जो होती है उससे आप बहुत कुछ सीख सकते हो। तो दोस्तों आज मैंने निफ्टी में काम किया था जिसमें मैंने तेईस हज़ार पाँच सौ की कॉल और तेईस हज़ार चार सौ पचास की पुट को इंट्राडे के हिसाब से मैंने सेल किया था और उसमें मेरा लगभग आज हम ब्रेक इवन पे क्लोज किया है। आज मैंने Telegram Channel पे अपडेट भी किया था कि आज जो है निफ्टी में जो जो वोलेटाइल मूव आई है बहुत ही मतलब ज़्यादा वोलेटाइल थी और ऑप्शंस के प्रीमियम इतने ज़्यादा स्पाइक्स मार रहे थे कि मुझे इतना करेज नहीं आया, मुझमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं अपनी पोजीशन को होल्ड कर पाऊँ। और एक टाइम पे इसमें थोड़ा सा प्रॉफिट आ रहा था, हालांकि मेरा टारगेट नहीं आया था तो मैंने एग्जिट नहीं किया। एक टाइम पे लगभग फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन के आसपास प्रॉफिट दिखाई दिया था, बट उसके बाद में मैंने इसको ब्रेक इवन पे क्लोज कर दिया क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि आज दोनों तरफ के स्टॉप लॉस लेके जाएगी मार्केट और वही एग्जैक्टली हुआ। दोनों तरफ के मार्केट ने स्टॉप लॉसेस लिए। अगर मैं इस पोजीशन को यहाँ पे नहीं कट करता तो हो सकता है यहाँ पे मेरा थर्टी थाउजेंड का निगेटिव होता। तो हमने इससे ये सीखा कि कभी भी आप जब ऑप्शन सेलिंग करते हो खास करके या आप ऑप्शन बाइंग करो, दोनों केसेस में आपको ये सोचना चाहिए कि अगर एक दिन हम पैसा नहीं बनाएंगे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मार्केट ऐसा नहीं है कल को बंद हो जाएगी, हम एक दिन प्रॉफिट छोड़ देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको मार्केट में कुछ अनयूजुअल दिख रहा है, जैसे कि मैंने आज देखा कि भाई ऑप्शंस के प्राइस, प्राइस जो है दोनों तरफ मूवमेंट हो रहे हैं, स्पाइक हो रहे हैं, उतना ज़्यादा प्रीमियम गल नहीं रहा है, तो मैंने डिसीजन लिया कि ठीक है मैं आज अपनी पोजीशन को ब्रेक इवन पे क्लोज कर दूंगा, चाहे उसमें, क्योंकि you never know कि ना फ्यूचर में क्या होने वाला है, आगे कल आगे अभी क्या होने हो जाएगा अगले सेकंड्स में। तो मैंने अपनी पोजीशन क्लोज कर दी, उसके बाद मुझे प्रॉफिट भी हो सकता था और लॉस भी हो सकता था, बट वो पोजीशन लॉस में ही कट हुई, क्योंकि जब आप ऑप्शंस के प्राइस जो है ओपन करोगे तो इसमें आपके पहले पुट का एसएल गया, फिर उसके बाद में कॉल का भी एसएल गया। देखो पुट जीरो हो गई और कॉल में लगभग सिक्सटी सिक्स के आसपास बनी हुई है, बीच में प्राइस काफी ज्यादा ऊपर गया था कॉल का भी। तो इससे, इससे आप ये आइडिया लगाओ कि बहुत ज्यादा हमें ग्रीडी नहीं होना है, बहुत ज्यादा लालच नहीं होना है, ठीक है। और यही सब साइकोलॉजी मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यार ये स्ट्रेटजी या ये साइकोलॉजी, ये मतलब माइंडसेट, ये डिसिप्लिन मैंने मेंटेन किया है और उसकी वजह से मुझे फायदा भी मिला है। फायदा क्या मिला आ, उसका मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ। प्रूफ ये है कि देखिए आप मेरा अकाउंट ही मैं आपको दिखा सकता हूँ और, और तो कुछ मैं मतलब कोई, कोई प्रमाण तो पेश नहीं कर सकता हूँ, बस प्रमाण तो यही है कि भाई आपने पैसा बनाया या नहीं बनाया वो मुझे दिखाओ। तो अब हम आपको लेके चलते हैं। तो पहले हम आपको जून मंथ का यहाँ पे रिकॉर्ड दिखाते हैं, एक जून से बीस जून तक का हमने रिकॉर्ड ओपन किया है और देखते हैं कि रिपोर्ट कार्ड क्या है। यहाँ पे मैंने फर्स्ट वीक में ट्रेड नहीं की थी, वो आप लोगों को पता है क्यों क्यों नहीं ट्रेड की थी, क्योंकि इलेक्शन इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला था, गवर्नमेंट बन सकती थी, बिगड़ सकती थी, मतलब ये सब सारी वोलेटिलिटी थी, विक्स बहुत ज़्यादा डाउन हुई, बहुत ज़्यादा अप हुई थी, तो वो सब रीज़न रहे थे जिस वजह से मैंने एक हफ्ते काम नहीं किया। लेकिन उसके बाद जब हमने काम किया तो उस आ, मतलब हमने 10 तारीख से काम करना स्टार्ट किया था, उसके बाद में अभी तक हमें किसी भी दिन रेड देखने को नहीं मिला है। सारे दिन हमने प्रॉफिट बनाया है, थोड़ा सा कम थोड़ा ज़्यादा, और अल्टीमेटली हमने one thousand sorry one point nine five lakh के आसपास हमने प्रॉफिट बुक किया, जिसमें ब्रोकरेज एंड सब ब्रोकरेज एंड चार्जेस काट के हम 1.93 लाख के आसपास हमने रियलाइज PNL अचीव किया है। लगभग लगभग आप देखोगे तो एक हफ्ता या दो हफ्ते की बात है, दो आज का भी दिन जोड़ लो तो लगभग दो हफ्ते हो जाएंगे आजकल में, ठीक है, फ्राइडे तक दो हफ्ते हो जाएंगे, तो दो हफ्ते का रिजल्ट हमारा ये आया है, ठीक है। तो यही है। बाकी अगर पिछले कुछ लोग कहेंगे यार, क्योंकि कुछ लोग, सारे लोग जो मुझे पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको तो पता है कि मैं किस तरीके से फेयरली या ट्रांसपेरेंटली काम करके आपको दिखाता हूँ। जो लोग नए हैं उनको भी मैं थोड़ा बता देता हूँ कि अगर आप मेरा पिछला रिपोर्ट कार्ड देखेंगे, हालांकि मैंने अपना वेरीफाइड PNL लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज मैं यहाँ पे भी एक बार आपको दिखा दूँ, देखो ये मेरी ट्रेड रिकॉर्ड है, यहाँ पे मैंने इतना काम किया, ऐसा नहीं लॉस नहीं होता, लॉस भी होता है, लेकिन अल्टीमेटली आप प्रॉफिट में निकलो वो ज़्यादा बेटर रहता है। एंड ऑफ द मंथ आप कैलकुलेट करो कि आप प्रॉफिट में हो कि नहीं हो, वो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो ये सब दिखाता रहता हूँ इस वजह से ताकि आपका एक माइंडसेट बने और जो मैं बातें आपको बोलता हूँ उसको आप सीरियसली लो। अगर आप सीरियसली नहीं लोगे ना, क्योंकि आप यूट्यूब पे तो हजारों वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप आज मेरी वीडियो देखी, कल किसी और की देखी, परसों किसी और की देखी, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यार to whom I should follow, मतलब मुझे किसको फॉलो करना चाहिए। तो आप उसको फॉलो करो जो आपको आपके साथ में ट्रांसपेरेंट है, आपके साथ में फेयर है, ऑनेस्ट है, लॉयल है, उसको फॉलो करो। ऐसे लोगों को फॉलो मत करो जो आपको एक चकाचौंध दिखाते हैं कि हाँ मैंने आज फॉर्च्यूनर खरीद ली, मैंने आज थार खरीद ली, मैंने ये कर लिया, वो कर लिया। अरे भाई <laughs> बहुत सारे लोग हैं जो बेवकूफ़ बना रहे हैं, थोड़ा सा अपना दिमाग खोलिए और उनको फॉलो कीजिए जो रियल में है। अरे उनसे वेरीफाइड PNL मांगो ना, अगर भाई आप फॉर्च्यूनर खरीद रहे हो, जो भी खरीद रहे हो, कोई भी गाड़ी खरीद रहे हो, ऑडी खरीद रहे हो, खरीद रहे हो, बीएमडब्ल्यू खरीद रहे हो, उनसे आप वेरीफाइड PNL मांगिए। आपका कोर्स, वो अपना कोर्स बेचते हैं, पैसे आपसे लेते हैं और बाद में फॉर्च्यूनर अपने लिए खरीदते हैं आपके पैसों से। तो ये सब चीज़ें बिल्कुल भी मैं नहीं इनको सपोर्ट करता हूँ और मेरा कोशिश यही है कि भाई आप लोग भी इन लोगों को सपोर्ट मत करो, ठीक है। तो चलिए बैक टू स्ट्रेटजी, अब अपनी बैक स्ट्रेटजी पे चलते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है, हालांकि मेरे बहुत ही कम सब्सक्राइबर हैं यूट्यूब पे भी और टेलीग्राम पे भी, बट वही कहते हैं ना कि कुछ जब अच्छी चीज़ होती है तो उसको ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता है। जो आ, मतलब आ, कहते हैं ना जो मतलब बुराइयों को ज़्यादा जो है पावर होती है, सच्चाई के पास में पावर कम होती है। तो मुझे तो वही ऐसा लग रहा है, ऐसा फील हो रहा है, बट चलो कोई नहीं, हम अपना काम कर रहे हैं फेयरली ऑनेस्टली, और देखेंगे कभी आ, होगा तो हम हम लोग भी इंक्रीज करेंगे, स्लोली एंड स्टेडी, धीरे धीरे चलते रहेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं। सबसे पहले स्ट्रेटजी मैं आपको बता दूं क्या है, एक बार शॉर्ट्स में यहाँ पे आपके रूल्स भी बता दूं, क्योंकि ये वीकली वाली है। वीकली वाली में थोड़ा सा आप रिलैक्स भी रहते हो, इंट्राडे में आप थोड़ा सा ज़्यादा सा आपको फोकस करना पड़ता है। और इसमें आपके टारगेट भी जो है, इस वीकली स्ट्रेटजी में आपके टारगेट्स भी जो थ्री टू फाइव परसेंट आपको मिल जाएंगे वीकली, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप मंथली कैलकुलेट करोगे तो आपके, आप मंथली मान के चलो फाइव टू सिक्स परसेंट आप निकालने की कोशिश करो, ज़्यादा ग्रीडी मत हो। फाइव टू सिक्स परसेंट आपने अगर अपने कैपिटल पर बना लिया तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। और इसमें नए लोग जो हैं, बिगिनर्स हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें आपका मार्जिन बहुत ही कम लगने वाला है। तो सबसे पहले क्या है, इसको आप समझ लीजिए कि जो हमने एंट्री बनानी है, एंट्री हमें किस दिन बनानी है, जिस दिन एक्सपायरी डे होगी। जैसे कि मान लीजिए आज एक्सपायरी है तो आज मैं एंट्री बनाऊंगा, उसमें क्या करूंगा, जो आज एंट्री बनाऊंगा तो अगली एक्सपायरी जो होगी उसकी हमें स्ट्राइक प्राइस चूज करनी है, ठीक है। उसमें हमें क्या करना है, नेक्स्ट एक्सपायरी का एटीएम कॉल एक लॉट सेल करना है, उसी प्रकार से एटीएम का पुट एक लॉट सेल करना है, ठीक है, नेक्स्ट एक्सपायरी में। मतलब आज हम ट्रेड बना रहे हैं तो नेक्स्ट एक्सपायरी का हम एटीएम एटीएम यानी कि एक स्ट्रेडल हमने सेल कर दिया। फिर हम क्या करेंगे, इसको हेज करना है, क्योंकि हमें हेज बहुत जरूरी है, क्योंकि मार्जिन भी कम करना है, दूसरी चीज है अपनी सेफ्टी भी बढ़ानी है। तो उसकी नेक्स्ट टू नेक्स्ट यानी कि एंड टू एंड मतलब नेक्स्ट टू नेक्स्ट एक्सपायरी में हमें एक कॉल और एक पुट यानी स्ट्रेडल को बाई करना है। यहाँ पे स्ट्रेडल को सेल करना था, यहाँ पे स्ट्रेडल को बाई करना है, ठीक है। ये तो सिंपल हो गया। उसके बाद में हमें एडजस्टमेंट भी करके जाना है, क्योंकि आप अपनी पोजीशन आपने ली है, अब अगले दिन के लिए होल्ड कर रहे हो, तो हमें एक एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। वो एवरी डे थ्री पीएम पे आपको एक एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, जिससे कि आप कल की अगर मार्केट गैप अप या बहुत ज्यादा गैप डाउन ओपन हो तो उसमें आपको फायदा मिले, आपका लॉस ना हो, ठीक है। तो इसलिए हम एक एडजस्टमेंट भी करेंगे। तो इसमें मोटा मोटी मैंने आपको समझा दिया, अगर आपको नहीं समझ में आता तो एक बार फिर से बैक करके देखिए। बाकी अभी मैं आपके साथ में जो इसकी बैक टेस्टिंग करूंगा उसमें आपको ये क्लियर हो जाएगा कि जो भी आपकी कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं अप्रैल मंथ से शुरू करता हूँ। देखिए अप्रैल मंथ ये देखो तीन तारीख है, ठीक है। मैंने क्या कहा, एक्सपायरी मतलब बैंक निफ्टी में स्ट्रेटजी है, तो बैंक निफ्टी की एक्सपायरी बुधवार को होती है, वेडनेसडे को होती है, तो थ्री थ्री अप्रैल थर्ड अप्रैल को मैंने चूज कर लिया, ठीक है। एज पर रूल, रूल क्या कह रहा है, हमने एक्सपायरी डे पे दस बजे सुबह बनानी है, ठीक है। तो हम जाएंगे दस बजे, हम यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर लेंगे, दस बज के एक मिनट हमने इसको टाइम को सिलेक्ट कर लिया। तीन बजे ऑप्शन चेन में गए, यहाँ पे देखो बैंक निफ्टी चूज कर रखा है हमने, और यहाँ पे आपको एक्सपायरी क्या लेनी है, अगली एक्सपायरी, यानी कि तीन तारीख को ट्रेड बना रहे हैं तो दस तारीख, दस तारीख की एक्सपायरी को हमें, यानी नेक्स्ट एक्सपायरी को हमें चूज करना है। यहाँ पे मैंने क्या करना है, स्टेडल सेल करना है, जो भी करंट प्राइस चल रही होगी, कहाँ गया, at the, at the money कितना चल रहा है, हाँ ये है सैंतालीस हज़ार चार सौ, सैंतालीस हज़ार चार सौ, तीन सौ सत्तर चल रहा है, तो हम मोटा मोटा सैंतालीस हज़ार चार सौ मान लेंगे। तो ये हमारा स्टेडल हो गया, यानी कि एट द मनी हो गई, इसको मैंने सेल कर दिया, ठीक है। ये मैंने एक लॉट इसका सेल किया और एक लॉट मैंने पुट का सेल किया, यानी एक लॉट कॉल और एक लॉट पुल पुट, इन दोनों को मिला के स्टेडल हो गया, स्टेडल को मैंने शॉर्ट कर दिया। इस तरह की आपकी पोजीशन बनेगी। यहाँ पे आपका मार्जिन एक लाख सत्तर हजार लग रहा है, बट हमें इस मार्जिन को कम करना है और अपनी पोजीशन को भेज करना है, तो हम अगली एक्सपायरी में जाएंगे, यानी कि सोलह वाली एक्सपायरी में, ठीक है। इसको आप यहाँ पे करके देखो, ये मैंने ये सेल कर दिया, उसके बाद नेक्स्ट एक्सपायरी में मैंने एक एक लॉट्स बाई कर लिया, ठीक है। इसको आप रिलेट करते रहना ताकि आपको क्लियरिटी रहे। अब उसी में मैंने सैंतालीस हज़ार चार सौ का हमने सेल किया था, सैंतालीस हज़ार चार सौ का हम बाई करेंगे अगली एक्सपायरी में। ये मैंने बाई किया कॉल, ये मैंने बाई किया पुट, ठीक है। अब आपकी पोजीशन कैसी बन गई, इस तरीके की पोजीशन बन गई, ये आपकी पोजीशन बन गई, ठीक है। तो आप इसको कह सकते हो कैलेंडर स्प्रेड भी कर सकते हो। कैलेंडर स्प्रेड क्या होती है कि जब आप दो एक्सपायरी को आप कंबाइन करते हो तो उसको कैलेंडर स्प्रेड भी कर सकते हो, ठीक है। तो अब आप चलिए, अब आपको इसको पाँच पाँच मिनट से आगे लेके चलना है, ठीक है। तब तक जब तक ये तो तीन बजे हमें एडजस्टमेंट करना है, अगर आपको बीच में अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है तो आप निकल भी सकते हो एज पर योर कन्वीनियंट, जो भी आप। अब यहाँ पे देखो, जब हमने ये हेज बाई कर दी तो उसके बाद में आपका मार्जिन सिर्फ तैंतीस हज़ार रुपये लग रहा है, बट मैं आपके मान के चलता हूँ पचास हज़ार रुपये आप अपने अकाउंट में रखो और उसके हिसाब से आप ट्रेड करना स्टार्ट करो, ठीक है। तो अब हम चलते हैं पाँच पाँच मिनट से थोड़ा बढ़ाते हैं और हमें इसमें देखते हैं कि किस तरीके का हमें प्रॉफिट देखने को मिलता है। अभी आप देखो तीन सौ तीन सौ तिरसठ का हमें प्रॉफिट मिला है, ये देखो टोटल एम टू एम देख सकते हो यहाँ पे, ओके। तो हम चलते हैं पाँच मिनट से बढ़ाते हैं, थोड़ा सा हम चलेंगे, थोड़ा जल्दी भी बढ़ा सकते हैं इसको।
ठीक है, थोड़ा पंद्रह मिनट से बढ़ाते हैं, ठीक है। तीन बजे हम एडजस्टमेंट कर देंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो सकती है। मतलब देखो चार परसेंट होता है, अब आप इसको कैलकुलेट करते रहना कि भाई आपका परसेंटेज कितना बन रहा है। आप थर्टी थर्टी थाउजेंड ना मान के आप फिफ्टी थाउजेंड मान के चलो, फिफ्टी थाउजेंड पे आप कैलकुलेट करो। अगर आपको दो तीन परसेंट मिल रहा है, तीन परसेंट मिल रहा है, दो परसेंट मिल रहा है, ढाई परसेंट मिल रहा है, तो आप उसके हिसाब से अपना प्रॉफिट बुक करते चलो, ठीक है। चलो अब हम पंद्रह पंद्रह मिनट चलते हैं। अभी हमारा चार सौ का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। थोड़ा सा हम और तेज़ी से चलते हैं, देखते हैं कितना हमें, क्योंकि हमें तीन बजे एडजस्टमेंट भी कर देना है तो कोई हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि हमारी दोनों पोजीशन हेज हैं, ठीक है। क्योंकि इसमें आपका लिमिटेड लॉस, अच्छा ये भी डर नहीं है आपको कि बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। आप यहाँ देखो पाँच हज़ार से ज़्यादा लॉस नहीं होगा, यहाँ पे इक्यावन सौ का लॉस है, चाहे मार्केट कितना भी ऊपर नीचे हो जाए, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमें अपने लॉस को ही कंट्रोल करना है, ठीक है। तो अभी हमारा एम टू एम जीरो हो गया है। अब हम पहुंच गए तीन बजे, तीन बजे पहुंच गए, लगभग तीन सौ रुपये दो सौ रुपये का आपका प्रॉफिट हो रहा है। एक लॉट के हिसाब से हम बात कर रहे हैं, आपका अगर कैपिटल ज़्यादा है तो आप उसके हिसाब से अपने लॉट साइज बढ़ा भी सकते हो, ठीक है। बट आप इसको पूरा समझ लो, उसके बाद में ही चीज़ों को डिप्लॉय करना, पहले समझना जरूरी है। तो अब हम तीन बजे आ गए, तीन बजे हमें एडजस्टमेंट करना है। एडजस्टमेंट क्या करना है वो देखो मैंने चार्ट में आपको दिखाया था ना, ये एडजस्टमेंट एट थ्री पी एम। तो आपको every day three P M सुबह आपने ट्रेड डाल दी, उसके बाद में थ्री पी एम पे आपको एक एडजस्टमेंट करना बहुत जरूरी है। एडजस्टमेंट कैसे होगा, जो आपने नेक्स्ट एक्सपायरी में यानी दस, दस, दस अप्रैल वाली एक्सपायरी में आप क्या करना है, आपने जो भी सेल किया था, जैसे कि सैंतालीस चार सौ सेल किया था, तो आपको सौ रुपए आउट द मनी आपको इसकी एक कॉल को और एक पुट को बाय करना है। इसकी आउट द मनी ये होगी, तो इसको हमने बाय कर लिया। सैंतालीस हज़ार चार सौ था तो सैंतालीस चार सौ की पुट ये हो जाएगी, ये हो जाएगी सौ रुपये आउट द मनी, तो हमने इसको भी बाय कर लिया। ये हमारे हो गए दोनों एडजस्टमेंट, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो थोड़ा वीडियो को स्लो करके थोड़ा बैक करके देखिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि कम समय में ज़्यादा चीज़ें डिलीवर करूं, ठीक है, कम छोटी वीडियो में ज़्यादा डिलीवर करूं, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर रहा हूं, तो आप ध्यान से उसको करिए। तो मेरी एडजस्टमेंट हो गई। अब हमें कल के लिए कोई डर नहीं है। अब आप अगर आप देखो कि कल अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन कितना भी ऊपर नीचे हो जाए, हमें तो प्रॉफिट ही होने वाला है, जितना ज़्यादा गैप अप या जितना ज़्यादा गैप डाउन होगा, अनलिमिटेड प्रॉफिट है हमारे पास, ठीक है। बट हम चलते हैं और देखते हैं कि अब हमें क्या हो सकता है भाई, आगे चलते हैं। इस दिन तो हमें ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिला, तीन साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये ही मैक्सिमम दिखाया। अगले दिन देखते हैं, क्योंकि हमारी वीकली स्ट्रेटजी है तो हमें एक दिन में ही सब कुछ नहीं ले लेना है, ठीक है। ओ अब देखो नाइन ट्वेंटी यानी अगले दिन हम आए हैं और अगले दिन ही सुबह हमें लगभग छब्बीस सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप छब्बीस सौ का प्रॉफिट अगर आपको मिल रहा है, पचास हज़ार आप पचास हज़ार रुपये लगभग आपने लगाए हैं, तो लगभग लगभग ये आपके फाइव परसेंट होते हैं, ठीक है। पचास हज़ार का दस परसेंट पाँच परसेंट पाँच हज़ार हुआ और लगभग ढाई हज़ार आपके आ गए हैं। तो ये जो होते हैं दोस्तों फाइव परसेंट आपका टारगेट है, जो मैक्सिमम टारगेट मैंने आपको बताया है, फाइव परसेंट आपको अचीव हो रहा है। एक, एक दिन आपने होल्ड किया, अगले दिन आपको फाइव परसेंट हो रहा है, तो मुझे लगता है इससे बढ़िया रिटर्न आपको कहीं नहीं मिल सकता है। इसमें आप लालच ना करके अपने प्रॉफिट को बुक करके घर ले जा सकते हो। एक हफ्ते का आपका काम हो गया, एक हफ्ते में पाँच परसेंट आ गया, मतलब एक दिन में आ गया, तो मैं पूरे हफ्ते का मानता हूँ कोटा आपका पूरा हो गया। अब आपको यही ट्रेड अगले हफ्ते बनानी है, ठीक है। तो आप ज़्यादा लालच ना करके इसको आप अच्छे से बुक करके निकल जा सक-, निकल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
एक तो ये हो गया, एक केस ये हो गया कि अपना प्रॉफिट पाँच परसेंट का आप लेके निकल जाओ। और अगर आप इसको कंटिन्यू कर रहे हो, मान लो सपोज इसमें हमें इतना प्रॉफिट नहीं आ रहा होता तो हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले जो आपने कल हेज बाई की थी उसको आपको स्क्वायर ऑफ करना है नाइन ट्वेंटी पे। जैसे अगले दिन आप नाइन ट्वेंटी पहुंचोगे अपनी आपको हेज को स्क्वायर ऑफ कर देना है। हेज कौन सी थी हमारी, हमारी एक तो थी ये सैंतालीस हज़ार तीन सौ की पुट, इसको हमने स्क्वायर ऑफ कर दिया, ठीक है। और दूसरी हमारी एक थी हेज, आ, ये वाली सैंतालीस हज़ार पाँच सौ, ये भी हमारी हेज थी, इसको भी हमने स्क्वायर ऑफ कर दिया, ठीक है। अब हमारी जो कल की ट्रेड हमने बनाई थी यूजुअल, वही हमारी ट्रेड है जिसमें हमारी सैंतालीस हज़ार चार सौ की एक पुट, एक स्टेडल बाई है और एक स्टेडल सेल है, ठीक है। ये वाला सेल है, ये वाला बाई है। <clears throat> तो अब हम इसी को कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ाएंगे और देखें क्या होता है। तो मेरा तो मानना यही है <clears throat> कि आपको पच्चीस सौ छब्बीस सौ का प्रॉफिट हो रहा है तो आप निकल जाओ। अब देखो यहाँ पे लगभग आपका तीन हज़ार के आसपास आपका प्रॉफिट हो रहा है, तो आप इसको भी अब निकल जाना चाहिए, क्योंकि देखो ज़्यादा लालच करोगे तो आप मैक्सिमम टाइम पे लूज करोगे। अगर कम प्रॉफिट अगर आप, आपने कर लिया ले गए तो आप मैक्सिमम टाइम प्रॉफिट लेके जाओगे। अगर ज़्यादा प्रॉफिट चक्कर में पड़ोगे तो फिर आपको, अ, मार्केट में लॉस देखने को मिल सकता है। लेकिन चलो हम थोड़ा सा और आगे बढ़ के देख लेते हैं, देखते हैं कितना हमें मिल जाएगा। दो हज़ार के नीचे आएगा तो हम भैया अपनी पोजीशन कट कर देंगे, हम आगे नहीं ले जाएंगे, फिर हम अगली एक्सपायरी में काम करेंगे, ठीक है। तो यही सोच आपको बनानी है, यही साइकोलॉजी मैं आपको बताता हूँ, सिखाता हूँ कि भाई ज़्यादा ग्रीडी मत हो। अब जब आप प्रॉफिट में निकलते हो तब आपकी साइकोलॉजी भी बहुत पॉजिटिव होती है और पॉजिटिव मन से आप काम करते हो। फिर देखो तीन हज़ार का प्रॉफिट अब आ गया है, ठीक है। तो अब इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो, एक दिन में दो दिन में अगर आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा मिल रहा है, छः सात परसेंट मिल रहा है, इससे ज़्यादा आप, आप एक्सपेक्ट मत करो मार्केट में, ऑप्शन सेलिंग में, क्योंकि रीजनेबल रिटर्न के लिए अगर आप काम करोगे तो आपको मार्केट रिवार्ड करेगी। अगर आप ज़्यादा लालच में काम करोगे, नहीं एक दिन में डबल करना ट्रिपल करना है, तो फिर, अ, आप नहीं हो फिर मार्केट के लिए, फिर आप अपना इन्वेस्टमेंट करके रखो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी कड़वी लगेगी, लेकिन आपको ये बिल्कुल फैक्ट है। आप नाइन्टी परसेंट से भी क्या कहता है, आप अपना अकाउंट ओपन करो, तुरंत एक मैसेज निकल के आता है कि नाइन्टी परसेंट लोग जो है लॉस कर रहे हैं, आपको डेली दिखाई देता है टर्मिनल खोलते समय। तो भाई क्यों, कौन लोग हैं जो लॉस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये अपनी साइकोलॉजी को आपको सही करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं इसको आगे नहीं लेके जाऊंगा, अब मुझे लगता है कि इतना प्रॉफिट मेरे लिए इनफ है और इस, इससे ज़्यादा मैं प्रॉफिट नहीं लूंगा। अब अगले हफ्ते की मैं आपको, अगर आपको ज़्यादा बैक टेस्ट करना है तो आप पूरा डाटा बैक टेस्ट करके देखो आपको क्या रिजल्ट मिल रहा है। अब मैं चलता हूँ आपको अगले हफ्ते, क्योंकि मैं कम वीडियो, कम छोटे वीडियो में आपको सब कुछ बताना है। तो एक मैंने देख लिया, मेरा टारगेट आ गया, मैं निकल गया। अब मैं इसको क्लियर करता हूँ, एक एग्जाम्पल और लेता हूँ भाई अगले दिन का, अगले, अब अगले एक्सपायरी, इस, इस वाली एक्सपायरी का मेरा काम हो गया। अब हम दस तारीख को पहुंच गए, यानी कि अगली वाली एक्सपायरी को हम पहुंच गए और इस हफ्ते का हम पाँच पाँच परसेंट बना चुके हैं, ठीक है। अब हम जाएंगे अगले हफ्ते और अगले हफ्ते फिर से दस बजे हम अपनी क्या करेंगे, ट्रेड को डिप्लॉय करेंगे, ठीक है, दस तारीख को। अब दस तारीख में है तो हम सोलह वाली एक्सपायरी हम चूज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट एक्सपायरी, नेक्स्ट एक्सपायरी का हम क्या करेंगे, स्टेडल सेल कर देंगे। तो ये हमारा स्टेडल कितना चल रहा है, अड़तालीस हज़ार आठ सौ इकसठ, तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ मान लेते हैं। तो हमने ये स्टेडल एक कॉल और एक पुट हमने दोनों को सेल कर दिया। अब हम जाएंगे चौबीस वाली एक्सपायरी चूज करेंगे। चौबीस वाली एक्सपायरी का भाई अड़तालीस हज़ार नौ सौ हमने सेल किया, तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ की हम इसमें एक बाई करेंगे, एक कॉल बाई करेंगे और एक पुट बाई करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी नॉर्मल पोजीशन बन गई, ठीक है, एक स्टेडल सेल और नेक्स्ट एक्सपायरी यानी कि बाई एक्सपायरी का हमारा एक स्टेडल बाई, ठीक है। अब हम चलते हैं फिर से पंद्रह पंद्रह मिनट से आगे बढ़ाते हैं। तीन बजे हमें एडजस्टमेंट करना है, वो आप ध्यान रखना, एडजस्टमेंट किए बिना मत जाना, क्योंकि अगर कहीं गैप अप या गैप डाउन हो गई तो आपको फिर मैक्सिमम लॉस देखना पड़ जाएगा ये वाला, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। चलो चलते हैं पंद्रह पंद्रह मिनट से देखते हैं भाई इसमें हमें क्या रिजल्ट मिलता है। अभी हमारा कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है, तो हमें एक दिन में प्रॉफिट चाहिए भी नहीं, क्योंकि हमारी वीकली स्ट्रेटजी है, ठीक है। हमें वीक में दो तीन पाँच परसेंट मिल जाए बहुत अच्छा है।
दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और कोई भी समस्या कोई प्रॉब्लम हुआ कमेंट में बॉक्स, कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हो बेझिझक। अगर आपको कोई भी वैसे पर्सनल हेल्प चाहिए, कोई पर्सनल मेरी गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। मेरा नंबर टेलीग्राम पे पड़ा हुआ है, वहाँ से आप ले सकते हो। अदरवाइज आप यूट्यूब पे भी मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको शेयर कर दूंगा। किसी भी प्रकार की कोई हेल्प हो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। या आप मेरे साथ काम करना चाहते हो तो उसके लिए भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपकी पूरी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। अब देखो इसमें तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये बन रहे हैं आपके, ठीक है। और अब हम पहुंच गए हैं लगभग तीन बजे हम पहुंच चुके हैं, लगभग दो सौ रुपये के आसपास हमारा बन रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, हमें उससे मतलब नहीं है। अब हम जाएंगे अपने एडजस्टमेंट पे। एडजस्टमेंट क्या करना है, जिस एक्सपायरी का हमने सेल किया था उसी एक्सपायरी के हम अड़तालीस हज़ार नौ सौ का था, तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ के आउट द मनी, सौ रुपये आउट द मनी, ठीक है, हमें एक बाई करना है कॉल, और इसी के एक आउट द मनी हमें एक पुट को बाई करना है, ठीक है। ये हमारे एडजस्टमेंट हो गए हैं। अब हम चलते हैं अगले दिन। अगले दिन के लिए हम सेफ हैं, अगर मार्केट कहीं पे भी गैप अप या गैप डाउन हो तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम चलते हैं, पहुंच जाएंगे अगले दिन। अगले दिन सॉरी नौ बीस तक अपनी पोजीशन को कट ही कर देंगे, ठीक है। तो नौ बीस तक हम होल्ड करते हैं। नौ बीस तक हमारा रिजल्ट क्या रहता है, नौ बीस को हमारा ये रिजल्ट है, लगभग नौ दो सौ रुपये हम निगेटिव में है। अब हमारा टाइम आ गया, जो हमने हेज बाई की थी उसको हम स्क्वायर ऑफ कर दें। तो हमारी हेज कौन कौन सी थी, हमारी हेज थी आ, एक तो ये थी अड़तालीस हज़ार नौ सौ की पुट, हमने इसको स्क्वायर ऑफ कर दिया, और होगी हमारी एक अड़तालीस हज़ार नौ सौ, अड़तालीस हज़ार नौ सौ, ये उनतालीस हज़ार, सॉरी उनचास हज़ार, ठीक है। ये हमने इसको भी स्क्वायर ऑफ कर दिया। अब हमारी जो हमारी अड़तालीस हज़ार नौ सौ की जो थी चारों स्ट्राइक प्राइस वही हमारी बची हुई है। अब हम चलते हैं आगे पंद्रह पंद्रह मिनट से, देखते हैं भाई क्या होता है। इसमें देखो अगले दिन प्रॉफिट नहीं बना, उसमें आपको दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये मिल रहे थे, ठीक है, इसमें आपको प्रॉफिट नहीं बना। अब देखते हैं कि कब तक प्रॉफिट नहीं बनता है और कब बनेगा प्रॉफिट। जैसे हमारा प्रॉफिट आएगा हम अपनी पोजीशन से आउट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं जल्दी से। इसमें आपके लॉसेज जो है बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस तरीके से आप अपनी पोजीशन को हेज करके लिए चल रहे हो, बहुत बड़े लॉसेज आपको देखने को नहीं मिलेंगे जल्दी, ठीक है, क्योंकि आपकी पोजीशन काफ़ी ज़्यादा मेंटेन है। बाकी तो देखो कुछ भी हो सकता है मार्केट में, वो अलग चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे आपको मैक्सिमम लॉस सात हज़ार दिखा रहा है तो वो आ सकता है, लेकिन आपको अपनी, अपने रूल्स को जरूर फॉलो करते रहना है। रूल्स फॉलो करते रहोगे तब आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अब देखो हम तीन बजे पहुँच चुके हैं। तीन बजे यहाँ पे भी हमें कोई लॉस कोई प्रॉफिट नहीं है, लेकिन हम फिर से जाएंगे, फिर से एडजस्टमेंट करेंगे। एडजस्टमेंट क्या रहेंगे हमारे, वही जो हमने एक्चुअली हमारे कौन से थे, अड़तालीस हज़ार नौ सौ था ना, अड़तालीस हज़ार नौ सौ, तो हम जाएंगे फिर से वही सोलह वाली हमने चूज कर लिया है, तो सोलह वाली एक्सपायरी का अड़तालीस हज़ार नौ सौ, अड़तालीस, अड़तालीस हज़ार नौ सौ कहाँ गई भाई, ये अड़तालीस हज़ार नौ सौ है ये वाली, तो हमें इसका आउट द मनी एक, एक, सौ रुपये आउट द मनी इसको बाई करना है, और इसका आउट द मनी ये वाला, इसको हमने इसको भी बाई करना है, ठीक है। तो अब हमारी पोजीशन हेज हो गई है। आप चाहे गैप अप गैप डाउन हो कल के दिन, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
अब देखो अगले दिन मार्केट में गैप डाउन हुआ और आपके प्रॉफिट जो है अगले दिन 920 पे आपका प्रॉफिट इक्कीस सौ रुपये हो गया, जो कि बहुत ही मुझे लग लगता है दो हज़ार रुपये आ गए हैं ना, और दो ढाई हज़ार रुपये आ गए तो आपका चार पाँच परसेंट हो जाता है। अपना बुक करो निकल जाओ, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब सबसे पहले यहाँ तो आप सारी पोजीशन कट कर दो, अपना प्रॉफिट लेके निकल जाओ, आपका चार परसेंट बन गया। पिछले हफ्ते पाँच परसेंट, इस हफ्ते चार परसेंट, नौ दस परसेंट हो गया, अपना काम हो गया पूरे हफ्ते का, ठीक है। अब अगर मान लो इसको नहीं बुक करते तो हमें क्या करना, सबसे पहले अपनी जो हेज हमने बाई की हुई है उसको स्क्वायर ऑफ करना। एक तो ये पुट, इसको हमें स्क्वायर ऑफ करना है। दूसरा वाला कौन सा था हमारा, उनचास हज़ार वाला, ये वाला हमें इसको स्क्वायर ऑफ करना है, ठीक है। अब हमारी पोजीशन चार जो ओपन थी, अब इसको हमें कंटिन्यू करना है। तो हम ये चाहते हैं या तो हम दो हज़ार लेके निकल जाएं, जो कि हमारा टारगेट आ गया है, बहुत अच्छी बात है, ज़्यादा ग्रीडी नहीं है तो अपने कुछ लोग लेके निकल जाएं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे नहीं यार मुझे रिस्क लेना है, मैं रिस्क लूंगा, मैं आगे चलता हूँ, देखते हैं क्या होता है। तो उनके लिए मैं एक बार रन करता हूँ और देखते हैं कि भाई आगे क्या होता है। थोड़ा सा मैं फास्ट फास्ट करूँगा, तीस तीस मिनट से बढ़ाता हूँ। अब देखो दो हज़ार का प्रॉफिट आपको मिल रहा था और अभी आपको कितना मिल रहा है, अठारह सौ मिल रहा है, ठीक है। चलते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। एडजस्टमेंट वही करना है, वही रूल फॉलो करना है, ठीक है। बस आपको प्रॉफिट एंड लॉस पे कहाँ पे निकलना है ये आपको डिसाइड करना है कि आप कितने प्रॉफिट से सेटिस्फाइड हो या कितने लॉस से आप सेटिस्फाइड हो, वो आपको डिसाइड करना है। रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं, बाकी सब डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप इसमें से प्रॉफिट लेके निकलोगे या लॉस लेके निकलोगे, इट्स अप टू यू, ठीक है। अब देखो दो हज़ार का प्रॉफिट हो रहा था, अब आपका प्रॉफिट हो गया यहाँ पे कितना, एक हज़ार का बचा है, ये देखो आठ सौ का बचा है, ठीक है। ये सब आपके ऊपर है कि आपने दो हज़ार नहीं बुक किए, अब आप आठ सौ पे आ गए। चलो हम आगे और बढ़ते हैं, देखते हैं क्या होता है। तीन बजे हम अपने रूल के हिसाब से एडजस्ट करेंगे और देखेंगे भाई क्या हो रहा है। अब देखो तीन बज गए हैं। अब जहां पे आप दो हज़ार के प्रॉफिट में थे, यहाँ पे आप लगभग सौ रुपये नब्बे रुपये के आप निगेटिव में हो, ठीक है। कोई बात नहीं, हमें रूल को फॉलो करना है। फिर से हम जाएंगे, हमारा यहाँ पे कितना है, अड़तालीस हज़ार नौ सौ है ना, तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ हम चलते हैं पहले सोलह तारीख में ही, अड़तालीस हज़ार नौ सौ ये है, तो इससे सौ रुपये आउट द मनी हम इसको बाई करेंगे कॉल को, और इससे हम सौ रुपये आउट द मनी इसको हम बाई करेंगे, ठीक है। तो हमने ये बाई कर लिया, एडजस्टमेंट हो गया हमारा। अब हम चलते हैं यहाँ पे, और अब हमारी पोजीशन हेज हो गई है। अब मार्केट चाहे गैप अप हो चाहे गैप डाउन हो, कितना भी ज़्यादा ऊपर हो, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम प्रॉफिट में निकलेंगे। तो हम चलते हैं और सबसे पहले आ गए हैं हम, अगले दिन हम पहुंच रहे हैं और अगले दिन हम पहुंच गए हैं। ओहो वेरी गुड, नाइन ट्वेंटी पे हम पहुंच गए। यहाँ पे आपको पाँच हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों देखो एक चीज़ है, एक तो दो हज़ार का आपको प्रॉफिट हो रहा था, तब आप तीन बजे लेके गए, आपने नहीं बुक किया तो तीन बजे आपको बहुत दुख हो रहा होगा कि यार मेरा दो हज़ार प्रॉफिट था, अब लॉस हो गया, मतलब सारा प्रॉफिट चला गया, हम ब्रेक इवन पे आ गए। लेकिन आपने अपने रूल को फॉलो किया और रूल को फॉलो करते हुए अगले दिन अगर आप बढ़े हैं तो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार का प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा है। तो देखो रिस्क लोगे तो रिवार्ड भी मिलेगा, अब कंजर्वेटिव रहोगे तो भाई कंजर्वेटिव में आपको थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट में संतुष्टि करनी पड़ेगी। तो दोनों चीजें हैं। अब आपकी साइकोलॉजी आपको डिसाइड करेगी कि आप प्रॉफिट में निकलोगे या कम प्रॉफिट में निकलोगे या ज्यादा प्रॉफिट में निकलोगे या लॉस में निकलोगे। ये साइकोलॉजी आई डिसाइड करेगी, आपकी साइकोलॉजी, आपका ग्रीडी ग्रीड एंड फियर का जो भी आपका रेशियो है उससे ही डिपेंड करता है कि आप कितना प्रॉफिट निकाल सकते हो। रूल्स क्या है वो मैंने आपको बता दिए, ये रूल्स फॉलो करो। इन रूल के हिसाब से आपका मार्जिन बहुत कम लग रहा है और आप अगर पाँच हज़ार रुपये निकाल रहे हो एक वीक में तो दोस्तों ये आपके कैपिटल पे दस परसेंट होता है।
पिछले हफ्ते आपने पाँच, पाँच परसेंट बनाया और इस हफ्ते आपका दस परसेंट बन रहा है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि अगर आप option selling स्टार्ट करना चाहते हो तो इससे बेटर मैं आपको कुछ नहीं दे सकता हूँ। बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी है। अगर आप देखो good to start, this is very good to start. जो op-, अ, अभी, अ, बिगिनर्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी है, सेफेस्ट है, कम कैपिटल में काम हो रहा है और आपका जो है ज़्यादा लॉस भी आपको देखो, आपने मेरे बैक टेस्टिंग में आप देखा होगा आपको लॉस बहुत ज़्यादा नहीं दिखाई दिया कि आपको दो हज़ार तीन हज़ार का लॉस हो रहा हो, नहीं, आपको लॉस दो सौ तीन सौ ऐसे दिखाई दिया और प्रॉफिट आपको दो हज़ार तीन हज़ार पाँच हज़ार तक के भी आपको प्रॉफिट देखने को मिले हैं। ठीक है, तो आप इसको फॉलो कीजिए। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। हो सकता है कि मैं आपको आपकी जो क्वेरी है, क्योंकि आप मैं, मैंने तो आपको बता दिया, लेकिन आपको समझ में आया या नहीं समझ में आया, ये आपके कुछ क्वेश्चन जरूर होंगे, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिए, मैं आपकी पूरी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो मैं ये चाहता हूं कि आप अच्छे से काम करो और बहुत सारे लोग मार्केट में पैसा लूज कर रहे हैं तो वो अपना पैसा लूज ना करें, सेफेस्ट काम करें और उनको प्रॉफिट होगा। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। यूट्यूब पे हमारी भी प्रेजेंस थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए कंपेयर टू अदर्स। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अच्छी स्ट्रेटजी। मैं थोड़ा लेट में वीडियो आएगी लेकिन अच्छी स्ट्रेटजी आपके साथ में शेयर करूंगा ताकि उससे आपको बेनिफिट हो सके। चलो दोस्तों, thank you very much.